नमस्कार दोस्तों मैं सिस्पाल मलिक सवागत करता हूँ आप सब का आपके अपने यूटूब चैनल टूडे फार्मिंग जोन पे दोस्तों गिरलेंडो नसल की एक गाये ने जब से 2021 में 127 लीटर दूद एक दिन का दे कर वर्ल्ड रिकोर्ड बनाया है तब से वो सबी छोटे बड़े फार्मर्स की पसंद बन गई है और हर कोई उसे अपने फार्म पर पालना चाहता है तो बहुत से बाईयों के फोन आते रहते हैं और बहुत से कोमेंट्स में भी पूछते रहते हैं कि सर जो ये गिरलेंडो गाये है जिसने ये 127 लीटर वाला रिकोर्ड बनाया है उसके बारे में हमें पूरी जानकारी दीजिए कि इसके जवान होने कि क्या उमर है और क्या ये इंडिया में जो गरम मोसम है उसमें कामियाब है और ये दूद कितना देती है और इसका सीमन हम इंडिया में कहां से ले सकते हैं और जो इसके बच्चे है वो कितने मा में ये बच्चा देने लगती है और कितने सालों तक बच्चा देती है तो दोस्तों आज का ये वीडि में मक्बूलियत की इंतहा को पार कर चुकी है आज का ये वीडियो उसी के बारे में पूरी जानकारी लेकर आया है तो गिरलेंडो गाय की पूरी जानकारी आज हम इस वीडियो में बताएंगे लेकिन उस से पहले रिक्वेस्ट है अपने उन सभी दोस्तों से जो आज पहली बार चैनल पर आए है या पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं वो वीडियो के नीचे जो लाल रंग का सस्क्राइब बटन दिया गया है उसको दबा कर चैनल को सस्क्राइब कर ले और उसके बाजू में जो गंटी का बटन दिया गया है उसको दबा कर ओल पर सेट कर ले ताकि हमारी आगे आने वाली सेवी वीडियो सीधे आपके पास पहुच जाए और आप उससे जानकारी लेकर अपने पसुपालन को बहतरीन बना सके और दोस्तो चैनल को सस्क्राइब करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि हम आए दिन ऐसी जानकारी वरी वीडियो इस चैनल पर लेकर आते रहते हैं जिन से जानकारी लेकर आप अपने पसुपालन को बहुत ही उच्छ कोटी पर ले जा सकते हैं अपने यहां पर एक से एक अच्छी ब्रीड तयार कर सकते हैं तो इसलिए चैनल को अभी सस्क्राइब कर लेजीए तो चलिए दोस्तो वीडियो से टार्ट करते हैं दोस्तो जिस गाय के हम बात कर रहे हैं और जिसे आप सामने वीडियो में भी देख रहे हैं इसका नाम गिरलेंडो है ये ब्राजिल देश की रेजिस्टर्ड गाय है जिसने सन 2021 में एक दिन का 127 लीटर दूद देकर गिनीज बुक ओफ वर्ल्ल रिकोर्ड में अपना नाम दर्ज करवा लिया है सबसे ज्यादा दूद देने वाली गाय के रूप में और साथ ही साथ एक दिन का इतना ज्यादा द देकर इसने दुनिया के सभी गायों की नसलों को पीछे छोड़ दिया है दोस्तों अब बात करें गिर्लेंडो नसल के उद्य की इसके जनम की तो दोस्तों गिर्लेंडो नसल का जनम कोई बहुत ज्यादा पुराना नहीं है 1944 के दसक में ब्राजिल देश के राजा कैल्शो जारशिया ने इंडिया के गुजरात का दोरा किया कैल्शो जारशिया चोकी एक किसान के बेटे थे और उनका खेती बाड़ी और पसुपालन में काफी रूची थी इसलिए उन्होंने जो गुजरात के महराज थे उनको रिक देश्क फारम है पसुपालन के उनकी विजिट कराए उनका दोरा कराए तो गुजरात के महराज ने उनको कुछ विशेश पसुपारमों का दोरा कराया और ब्राजिल के राजा ने इन फारमों पर बहुत सी गायों की नसले देखी और उनको गिर गाय बहुत पसंद आई त और ब्राजिल रवाना हो गए ब्राजिल जाने वाले इस नरबुल का नाम कृष्णा था दोस्तों उन दिनों ब्राजिल में गायों की अलग-अलग किसमें पाई जाती थी जिनमें एचफ जर्शी, डच, डिगर आधी नसले सामिल थी ब्राजिल में उस इंडियन गिर जिसको गिर्लेंडो नाम दिया गया, गिर्लेंडो गाये में गिर और एचफ दोनों गायों के गुण मुझूद हैं और दूद उत्पादन में इस गाये का कोई मुकाबला नहीं था, तो ब्राजिल में छोटे बड़े सभी फार्मर इसी गायों को पालने लगे, जिसका प् पाकादा तोर पर अपने नाम पर रजिस्टर करवा लिया और इसका नाम गिर्लेंडो रखा गया क्योंकि ये नसल गीर और एचफ के क्रोश से पैदा हुई थी, दोस्तो इस वक्त ये गाये परती दिन दूद उत्पादन के लिहाज ये दुनिया की सभी गायों की नसलों म पहले नमबर पर है, जैसे कि आप जानते है कि एच एफ जर्शी और डच गाये जो कि दूद उत्पादन के लिहाज से बहुत ही कामियाब मानी जाती है और दुनिया में ज्यादातर फारम भी इनी नसलों के हैं और ये नसले बहुत पसंद भी किये जाती है लेकिन गिर्ले मियाबी की सबसे बड़ी वजय इसका दूद उत्पादन है क्योंकि जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये एक दिन का 117 लीटर दूद दे कर गिनीज बुक ओफ वर्ल रिकोर्ड में अपना नाम दर्ज करवा चुकी है यानि कि एक दिन का सबसे ज्यादा दूद द तक बच्चे पैदा करने की अक्समता रखती है एक बच्चे से दूसरे बच्चे के बीच कुल फैसला 410 तिनों का होता है और ये गाए एक ब्यात में 310 दिनों तक दूद देती है यानि कि तकरिबन 10 महीने ये दूद देती है इसके दूद में फैट 4-4.5% होता है और ये गाए पूरे ब्यात में 20-25 अजार लेटर तक दूद देती है वजन के हिसाब से ये गाए काफी तेजी से बढ़ती है और हर दिन अपना एक किलो वजन ये आसानी से बढ़ा लेती है और चुकि ये गिर्लेंडो नसल इंडियन गिर और अमरिकन एचेफ के क्रोश से पैदा देते हैं सरीर के हिसाब से तो दोस्तों ये एचेफ जैसी दिखती है लेकिन इसका जो पिछला और आगे वाला हिस्सा है वो इंडियन गिर जैसा ही होता है चुकि इंडियन गिर गाए गरम परदेसों के गाए है इसलिए ये गिर्लेंडो भी इंडिया पाकिस्तान चीन जै इस नसल में बहुत कम होती है इस तरह की इन सभी खुबियों के बल पर ये गाए आज दुनिया के सभी छोटे बड़े फार्मर्स की पहली पसंद बन चुकी है और सभी फार्मर्स इस गिर्लेंडो गाय को अपने फार्म पर रखना चाहते हैं तो दोस्तों अब बात करें इसके सीमन के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दो कि अभी तक बारत या पाकिस्तान में गिर्लेंडो गाय का सीमन अवलेबल नहीं हुआ है आप चाहें तो ब्राजिल से आप इसको एक्सपोर्ट करवा सकते है या तो अगर आपका कोई ब्राजिल में रहता है तो उसके थरूँ आप ब्राजिल से इसका सीमन मंगा सकते हैं जब इंडिया में इसका सीमन आ जाएगा तो मैं आपको बता दूँगा तब तक आप अपने चैनल को सस्क्राइब कर लेजिए ताकि जब भी हम आगे इस चैनल पर कोई वीडियो डाले वो सीधी आपके पास पहुंच जाए और आप उससे जानकर लेकर अपने पसुपालन को बहतरे इन बना सके और दोस्तों खबर आ रही है कि पंजाब में कुछ बड़े फार्मार्स कुछ बड़ी कमपनियां गिरलेंडो गाय की ब्रीड त्यार करने में लगी हुई है तो द अपने बाईयों को जरूर बताऊंगा इसके लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और दोस्तों ये थी जानकरी गिरलेंडो गाय के बारे में उमीद है दोस्तों जानकरी आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए लाइक से भी ज्या यहाँ पर अच्छी नसल की ब्रीड त्यार करके अपने पसुपालन से काफी अच्छा मुनाफ़ा कमा सके और जल्द ही मिलते हैं दोस्तों एक और नई वीडियो में एक और नई जानकरी के साथ तब तक नमस्कार प्रॉब